Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे संभालो खुद को, मैंने खुद को संभाल लिया है, तुम्हें खुद को संभालना चाहिए, हम खुद को संभाल लेंगे। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस जिनमें हम खुद को संभालने के बारे में बात करते हैं, इनको इंग्लिश में बोलने के लिए हम पुल वन सेल्फ टुगेदर का यूज़ करते हैं। पुल वन सेल्फ टुगेदर का मतलब होता है to control one's feelings and behave in a calm way. अपनी भावनाओं को संभालना और एक शांत तरीके से व्यवहार करना। इसको लेकर सेंटेंसेस बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आती है, इसके बाद पुल आता है, इसके बाद रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन आता है सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस वो होते हैं जिनकी एंडिंग सेल्फ या फिर सेल्व्स से होती है, जैसे कि myself, yourself, himself, herself, ourselves, themselves. Reflexive pronouns का यूज़ तब किया जाता है जब हमारे सेंटेंस में सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट सेम होते हैं और लास्ट में टुगेदर आता है। यहाँ पर ये जो पुल है यह as a main verb use होता है जो कि सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज भी हो सकता है, जैसे कि पुल्स, पुल्ड, पुलिंग। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। संभालो खुद को या फिर संभालो अपने आप को। Pull yourself together, pull yourself together. मैंने अपने आप को संभाल लिया है। I have pulled myself together, I have pulled myself together. तुम्हें खुद को संभालना चाहिए। You should pull yourself together, you should pull yourself together. हम खुद को संभाल लेंगे। We will pull ourselves together, we will pull ourselves together. वो खुद को संभाल रही है। She is pulling herself together, she is pulling herself together. तुम क्यों खुद को नहीं संभालते? Why don't you pull yourself together, why don't you pull yourself together. क्या उसने खुद को संभाल लिया? Did he pull himself together, did he pull himself together. क्या वो खुद को संभाल लेगी? Will she pull herself together, will she pull herself together. पहले उसे खुद को संभालने दो। Let him pull himself together first, Let him pull himself together first. अब एक सेंटेंस आपके लिए, अब वो अपने आप को संभालना चाहता है, इसको हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे या आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।